फाइनली इनके एग्जाम्स खत्म हो गए यार, अब कुछ अच्छे मैसेजेस पढ़ने को मिलेंगे स्टूडेंट्स के। चलो आओ चेक करते हैं व्हाट्सएप। भैया मेरा एग्ज़ाम तो इकोनॉमिक्स का ठीक गया था, पर मेरे को ग्रेस मार्क्स मिलेंगे क्या लॉ में? अरे भाई एक मिनट रुक, दूसरा एक मैसेज देखता हूँ। भैया एग्रीगेट की चिंता हो रही है, बस ये बता दो एस्टिमेटेड पासिंग परसेंटेज क्या रहेगा। अरे भाई तुम्हारे बस यही मैसेजेस आते हैं एग्जाम खत्म होने के बाद, तो कमेंट सेक्शन में व्हाट्सएप पर इंस्टाग्राम पर थोड़े से ऐसे पॉजिटिव वाले मैसेज दिया करो। नहीं नहीं, हमको पहले ये बताओ एस्टिमेटेड पासिंग परसेंटेज क्या रहेगा, एस्टिमेटेड रिजल्ट डेट कब आएगी, ग्रेस मार्क्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके बाद बात करूंगा सर। ठीक है भाई, तेरे ये सारे क्वेश्चंस का इस वीडियो में पूरी तरीके से आंसर मैं देने वाला हूं, विद प्रूफ्स बताने वाला हूं कि ग्रेस मार्क्स कैसे मिलते हैं, एस्टिमेटेड पासिंग परसेंटेज क्या रहने वाला है और किस तारीख को तू रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकता है। वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे 501, होप तू मुझे ये अचीव करवा देगा। चलते हैं वीडियो के अंदर। तो चलो सबसे बड़ा सवाल और सबसे तुम्हारा इंपॉर्टेंट सवाल कि भैया एस्टिमेटेड पासिंग परसेंटेज क्या होने वाला है। तो मैं आपको बता दूं बेटा, मैं तुम्हारे साथ ना ऑनेस्ट रहने वाला हूं, एक झूठा दिलासा नहीं देने वाला आपको। आईसीएआई का अब माइंडसेट क्लियर है। जब भी मैं कॉन्फ्रेंसेज में जाता हूं, मीटिंग्स में जाता हूं, जो बोर्ड ऑफ स्टडीज के मेंबर्स हैं उनसे मैं मिलता हूं, तो उनका बस यही कहना होता है सर कि अगर हमने CA Foundation वाले बच्चे को आसानी से एंट्री दे दी इस वास्ट सीए सिलेबस में, इस वास्ट सीए जर्नी में, तो वो कहीं ना कहीं गुम हो जाएगा। सीए फाइनल पर जब आप इतनी एज पर होते हो, 25-26 एज पर, और अटेम्प्ट के बाद अटेम्प्ट देने पड़ते हैं, आपको आईसीएआई पास नहीं करता है बिकॉज यार उसको ऐसा लगता है आपको अभी ठीक से ड्राफ्टिंग नहीं आती, आपको लॉ का आंसर लिखना नहीं आता, और वही चीज वो आपको CA Foundation में पहले अच्छे से सिखा कर ही एंट्री देना चाहता है। तो हो सकता है इस बार भी आपका आईसीएआई का passing percentage for your CA Foundation attempt कम ही रहे। जनरली 25% 30% जाता था दोस्त, पर हो सकता है अब 14-15% ही रहे। बट यार निराश मत होना, ऐसा सोचना कि यार मेरे ब्राइट फ्यूचर के लिए अगर मेरा फेलियर हुआ, अगर मैं अनसक्सेसफुल हुआ, तो it would be good in a long duration. But ये सब छोड़ना है यार, मैं तुझे एक अच्छी चीज बताता हूँ। अभी छुट्टियों के दिनों में क्या करना है, देखो ज्यादा इस चीज का लोड नहीं लेना, बिकॉज बहुत सारे बच्चे ना लोड लेते हैं, अरे भैया एस्टिमेटेड ये, एस्टिमेटेड ये बता दो, अभी क्या करूं वो क्या करूं, अगले अटेम्प्ट का प्रिपरेशन करूं। अरे थम जा, रुक जा जरा, छुट्टियों के दिनों में करना है क्या ये तो जान ले। छुट्टियों के दिनों में मस्त प्लान बनाने का, अपने जो लंगोटिए यार हैं या फिर लंगोटिए नहीं रहे, बड़े हो गए, तो उन लोगों को बुलाने का, उनको साथ कोई मूवीज वेब सीरीज का पूरी प्लानिंग जमाने की। मुझे चैट बॉक्स में जरूर बताना है ना, कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के जाना कि तू कौन कौन सी मूवीज अभी निपटाने वाला है। दूसरे अपने दोस्तों की हेल्प करना भाई कमेंट्स में कि यार ये ये मूवीज देख लो करके। कहीं आसपास मस्त प्लान बन रहा हो घूमने का तो चले जा, है ना, मौसम वगैरह मत देख, मस्त जाओ, पिकनिक मनाओ। और थोड़ा सा दूर अगर जाना है, वृंदावन जाना है, या ऐसी कोई रिलीजियस जगह जाना है या फिर मस्त चिल करने जाना है तो जाना है का है। मन में जो भी सोच के रखा था पढ़ाई के दिनों में कि ये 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 करने वाला हूं, डायरी में अगर लिख के रखा था तो उसको निपटाने का है। अभी जो अगले 10 15 20 दिन है ना बेटा, उसमें मैं तुझे कहना चाहता हूं, अगर तेरा एग्जाम खराब भी गया है ना, एटलीस्ट 10 से 15 दिन तो पढ़ाई नहीं करनी है, वो किताबों को नहीं छूना है। बिकॉज मैं आपको कहूं, आपको थोड़ा सा टाइम जो है कट करना पड़ेगा, वो एक ब्रेक लेना पड़ेगा, जिससे आप रीस्टार्ट जो करोगे, वापस जो बाउंस बैक करोगे, वो पावरफुल तरीके से किया जा सके। पर भैया सुनो ना, हाँ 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 भैया सुनो ना, ग्रेस मार्क्स के बारे में बताओ ना। छुट्टियों को मजा करूंगा मैं, लेकिन ग्रेस मार्क्स का थोड़ा सा बताओ ना, कहाँ कहाँ कैसे कैसे मिलेंगे।
ए हे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं।
अबे पगले, चल चल, इसके पहले सुन, एक तेरे लिए मस्त गिफ्ट लेकर आया हूं मैं इन छुट्टियों के दिनों में। पता है दोस्त होता क्या है, जब तू इंटरव्यू के लिए बैठता है ना, आर्टिकलशिप में बिग फोर में तेरा सिलेक्शन हो जाए उस लिए, या फिर सीए बनने के बाद किसी बड़ी इंडस्ट्री में तू चले जाए इसलिए, या फिर जब बिजनेसमैन सीए फर्म तू ओपन करने का सोचता है, इंडिपेंडेंट पर्सन बनने का सोचता है, तो एक चीज बहुत काम आती है और स्टूडेंट्स वहां पर बहुत लैग बिहाइंड करते हैं। उनके पास सॉफ्ट स्किल्स नहीं होती है, या फिर मैं कहूं जो कोर स्किल्स लगती है प्रैक्टिकल लाइफ में वो नहीं होती है बेटा। जैसे कि उनको सही से कम्युनिकेट नहीं करना आता है। अगर आपको बोला जाए कि यार आप पांच लाइन बोल के दिखाओ अपने बारे में, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो आप बस अपना नाम, पापा मम्मी का नाम जो कि अपन क्लास फिफ्थ में करते थे वही कर पाएंगे। तो तूने सुना ही होगा कि अगर तेरी स्किल्स पे है कमांड तो है तेरी भारी डिमांड। तो याद रखना दोस्त, अगर तुझे ना एक्सेल सीखना है, टैली सीखना है, with income tax and GST, communication skills पर अपनी ग्रिप बनानी है, तो हम खुद आ रहे हैं तेरी स्क्रीन पर लाइव फ्रॉम नेक्स्ट वीक। और ये सारी जो लाइव बैचेस आपकी रहेगी, इसको आपको रिकॉर्डिंग एक्सेस भी मिलेगा, Lifetime Validity रहेगा, Unlimited Views रहने वाला है, और ये केवल और केवल बेटा केवल 50 स्टूडेंट्स के लिए है। और चिंता मत कर, वंस यू एनरोल ना, तुझे 100% रिफंड Policy भी मिलता है कि अगर तुझे समझ में नहीं आया तो within one week you can come to us and say भैया नहीं मजा नहीं आ रहा है, आप मुझे अपना अमाउंट वापस दे दीजिए। बिकॉज यार इसमें जो हमने कॉन्टेंट डाला हुआ है, जो प्रैक्टिकल लर्निंग्स डाली हुई है, वो तुझे आर्टिकलशिप में, इंटरव्यू प्रिपरेशन में और सीए बनने के बाद भी हेल्प करने वाली है। व्हाट्सएप का डेडिकेटेड ग्रुप रहेगा जिसमें हम तुझे सपोर्ट देने वाले हैं इंटरव्यू के टाइम तक भी, और बाद में जब तू लाइफ में प्रॉब्लम फेस करेगा तब भी। मैं तुझे बता दूं बेटा, ये मौका बार बार नहीं आता। और मैं आपको एक बात बताऊं, जब हम प्रिपरेशन करते हैं ना, CA Foundation का प्रिपरेशन करते हैं, सीए इंटर का प्रिपरेशन करते हैं, या फिर सीए फाइनल की पढ़ाई करते हैं, तब अपने को टाइम नहीं मिलता। अभी हमको मौका है, अभी छुट्टियों के टाइम में वो टाइम है कि तुम इन्वेस्ट कर सकते हो स्किल्स में। और अभी 10-15 दिन तुम रिलैक्स करने का, लेकिन 10 दिन बाद जब लाइव क्लासेस आएगी तब से तू शुरू कर सकता है। बट ये जो ऑफर है केवल ये डेडिकेटेड 51 स्टूडेंट्स के लिए, और अगर ये सीट्स खत्म हो गई तो मैं very sorry to say you, हम तेरा एनरोलमेंट नहीं ले पाएंगे। तो अभी जो नंबर दे रखा है इस पर तू मैसेज कर ले, पूछ ले कितनी सीट्स बची है और फटाफट अपना एनरोलमेंट करवा ले। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स है, चेकआउट कर ले। और मैं तेरे को कह रहा हूं ये जो ऑफर है ये केवल 1499 का है। मतलब ये सारी चीजें Excel, Tally, communication skills with income tax and GST, live recordings, unlimited views, ये बार बार मौका नहीं आता। मैं फटाफट कह रहा हूं इस पर जाके एनरोल करवा ले। और मैं आपको बता दूं, अपने माइंड को ज्यादा टेंशन में मत रखना भैया एग्जाम में रिजल्ट ऐसा आएगा वैसा आएगा, कुछ भी नहीं सोचने का। मैं तेरे को बताऊं, Grace Marks मिलते हैं। सीए फाइनल में मुझे एसएफएम में रियलिटी जब मैंने आंसर शीट देखा तो उसमें 38 नंबर ही दिखे थे, लेकिन जब मेरा मार्कशीट निकल के आया उसमें मुझे 40 मार्क्स थे। तो चिंता मत कर, अगर तेरे दूसरे सब्जेक्ट्स अच्छे होते हैं ना तो ऑटोमेटिकली तुझे उसका बेनिफिट देती है ICAI in terms of increase in marks for particular subjects. तो अभी बिल्कुल भी चिंता नहीं करना। अच्छा, रिजल्ट की डेट क्या आएगा ये भी आपके माइंड में सवाल था, तो मैं आपको बता दूं ज्यादा टाइम नहीं लगाने वाली आईसीएआई आपके रिजल्ट में, बिकॉज 4 में से 2 पेपर तो ऑब्जेक्टिव होते हैं, फटाफट चेक हो जाते हैं। 2 पेपर जो है थोड़ा सा टाइम लगता है चेक करने में, लेकिन हाँ आप समझ सकते हो यहां से 25 टू 30 डेज में आपका रिजल्ट आ जाएगा। कमेंट सेक्शन में जरूर जाके बताना तेरा एग्जाम कैसा गया, अभी तू छुट्टियों के दिनों में क्या करने वाला है, और फटाफट मुझे बताना कि यार कौन-कौन सी मूवीज तो पहली फुर्सत में तू निपटाने वाला है। हाँ, लेकिन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कर लेना, ये ऑफर बार-बार नहीं आता है बेटा, मैं तेरे को कह रहा हूं। अगर तेरे पास टाइम नहीं भी है तो एनरोल करके रख लेना, ये Lifetime Validity है, तो तू कभी भी इसको चेकआउट कर सकता है और अपने लर्निंग्स को इंप्रूव कर सकता है। Okay, all the best, bye bye, take care, see you in the next video.